तूने हर रात मोहब्बत की कसम खाई है।
हिंदी सिनेमा के गुजरे दौर की एक कम चर्चित अभिनेत्री जो मॉडल भी थीं और फैशन डिजाइनर भी,
हर एक मौज गीत गा रही है पहली सुबह।
जिन्होंने फिल्मों में बहुत छोटे रोल अदा किए लेकिन फिर भी अपने दौर में बेहद मशहूर रहीं।
मैं उसे कुछ मांगती तो नहीं हूँ भैया। धर्मा बहुत अच्छा लड़का है, मुझे उसके लिए जो कुछ भी करना पड़े मैं करूंगी। इस वक्त उसे मेरी जरूरत है।
ये 1970 के दशक में ढेर सारे प्रिंट एडवर्टीजमेंट का जाना माना चेहरा थी और पेज थ्री पार्टियों में बढ़ चढ़कर हिस्सा लेती थीं। लेकिन क्या आप जानते हैं कि ये एक दिन में 30 से 40 की संख्या में सिगरेट पीने के लिए बदनाम हो गई थी?
अरे वाह, कल तक तो ललिता आपकी हीरोइन थी, बड़े चर्चे थे दोनों के, आज आपने उसे माँ बना डाला।
क्या आपको पता है कि ये अपनी फिल्मों के लिए नहीं बल्कि अपने सुपरस्टार आशिक राजेश खन्ना के साथ लिव इन रिलेशनशिप में रहने की वजह से ज्यादा जानी जाती थीं?
मैं गांव में बस यही देखने आई थी धर्मा, तुम जैसे दो चार और हो जाएं तो देश की काया ही पलट जाए।
और क्या आप मानेंगे कि 70 के दशक में जब देश भर की लाखों लड़कियां राजेश खन्ना पर जान छिड़कती थीं और उनसे शादी के सपने देखा करती थीं, तब इस अभिनेत्री ने उस सुपरस्टार के शादी के प्रपोजल को ठुकरा दिया था।
लेकिन तुमने उसके साथ ये सब क्यों किया गौरी? किसके साथ? जिसके बारे में तुम दरअसल पूछने आई थी, धर्मा।
तो कौन थी ये अभिनेत्री? किसने और क्यों इनके फिल्मी करियर को चौपट कर दिया और क्यों इन्होंने राजेश खन्ना को एक पिछड़ी सोच वाला ऑर्थोडॉक्स कहकर इनसे रिश्ता तोड़ लिया था? बताएंगे और भी बहुत कुछ, आप बने रहिए हमारे साथ।
तूने हर रात मोहब्बत की कसम खाई है।
नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Shweta Jaya और आप देख रहे हैं फिल्मी बातें। दोस्तों, आज हम जिस बॉलीवुड अभिनेत्री की जिंदगी की दास्तान आपको सुनाने जा रहे हैं वो हैं 1970 के दशक में फिल्म इंडस्ट्री में चर्चा में आई Anju Mahendru.
परसों पिंकी बेबी का जन्मदिन है ना?
हाँ है।
हम भी आएगा।
हाँ आना।
हमको साथ ले जाएगा?
हाँ ले जाएंगे।
तो Anju Mahendru के फिल्मी सफर की बात करें उससे पहले चलिए जानते हैं कि क्या था इनका फैमिली बैकग्राउंड और कैसे इनका फिल्मों में आना हुआ था। Anju Mahendru का जन्म उत्तराखंड के देहरादून में 11 जनवरी 1946 को हुआ था, लेकिन इनका पालन पोषण मुंबई में हुआ। इनकी एक बड़ी बहन भी थी, अनु महेंद्रू।
अंजू के पिता के बारे में ज्यादा जानकारी नहीं मिलती, लेकिन इनकी मां का एक जाने माने परिवार से ताल्लुक था जिनका नाम शांति महेंद्रू था। इन्हीं के भाई थे जाने माने संगीतकार मदन मोहन, यानी महान भारतीय संगीतकार मदन मोहन जी Anju Mahendru के मामा थे। चूंकि अंजू की मां का भी अभिनय और ग्लैमर वर्ल्ड से लगाव था, तो बेटी भी बचपन से उसी माहौल में रही और उन्हें भी ये रास आने लगा। अंजू ने महज तेरह साल की उम्र से मॉडलिंग की शुरुआत कर दी। तब वीडियो एड तो हालांकि कम ही हुआ करते थे क्योंकि प्रिंट एड का जमाना था, तो इन्होंने कई ब्रांड्स के लिए टीवी विज्ञापनों और प्रिंट विज्ञापनों में एंडोर्स किया। धीरे धीरे ये कई मशहूर ब्रांड का चेहरा बन गईं, जिनमें ब्रुक बॉन्ड ताजमहल का विज्ञापन बेहद चर्चित रहा। इसी तरह के एक एड में जाने माने शायर और शबाना आजमी के पिता कैफी आजमी ने इन्हें देखा और डायरेक्टर बासु भट्टाचार्य को इनका नाम सुझाया। बासुदा को भी इनका चेहरा और अंदाज पसंद आया और उन्होंने साल 1966 में अपनी फिल्म उसकी कहानी में अंजू को कास्ट कर लिया। ये फिल्म अभी इंटरनेट पर मौजूद नहीं है। इसके अगले साल 1967 में अंजू की एक और फिल्म आई ज्वेल थिफ। फिल्म तो हिट रही, लेकिन इसमें वैजयंती माला, तनुजा, हेलन और फरियाल जैसी कई अभिनेत्रियों के सामने इनका रोल बहुत छोटा रहा।
तुमसे पहले कहा किसी ने कि तुम कितनी खूबसूरत हो।
और तुमसे पहले कहा है किसी ने कि तुम उससे ज्यादा खूबसूरत हो?
हालांकि फिल्म में देवानंद के साथ इनके कुछ रोमांटिक डायलॉग्स थे, लेकिन इन्हें ज्यादा नोटिस नहीं किया गया। साल 1968 में इनकी नेक्स्ट मूवी रिलीज हुई संघर्ष, और इसमें भी अंजू ने वही गलती दोहराई, यानी इस फिल्म में भी इनका लीड रोल ना होकर हीरो की बहन का बेहद अननोटिस्ड किरदार रहा।
कितने इंतजार कराई तुमने भैया, मैं तो उम्मीदें छोड़ चुकी थी तुम्हारे आने की।
अरे बुद्धू, मेरे आए बिना तेरी शादी हो भी सकती थी।
ये फिल्म भी दिलीप कुमार, वैजयंती माला, संजीव कुमार जैसे बड़े सितारों से सजी थी, लेकिन अंजू का किरदार बेहद बेअसरदार था। इसके बाद अगले साल 1969 में इनकी दो फिल्में रिलीज हुईं, इंतकाम और बंधन। इंतकाम में साधना और संजय खान मुख्य भूमिका में थे, तो अंजू इसमें भी एक छोटे से रोल में ही थी।
जो उनकी तमन्ना है बर्बाद हो जाए।
साल 1969 की जो दूसरी फिल्म थी वो कई मायनों में खास थी, क्योंकि ये पहली ऐसी फिल्म थी जब real life lovers Rajesh Khanna और Anju Mahendru किसी फिल्म में साथ नजर आए थे।
ये कैसे बंधन है? बेटा अपने बाप से कुछ नहीं कह सकता, पत्नी अपने पति से कुछ नहीं कह सकती। तुम इन्हें
आपको जो कुछ भी कहना हो मुझे कह लीजिए।
हालांकि पिछली फिल्मों की तुलना में इसमें Anju Mahendru का थोड़ा बेहतर रोल जरूर था, लेकिन ये फिल्म की हीरोइन नहीं थी, बल्कि राजेश खन्ना के अपोजिट लीड रोल में मुमताज थीं।
ओहो भैया, आपके दिमाग में तो चौबीस घंटे मुकदमे घुसे रहते हैं। ये तो धर्मा है, धर्मा बलरामपुर से आया है।
धर्मा?
ये वही है जिसके दिन रात तो राग अलापती रहती है।
शायद ये बड़े बैनर की इकलौती ऐसी फिल्म रही जिसमें Anju Mahendru स्क्रीन पर थोड़े लंबे ड्यूरेशन तक नजर आईं। इसके बाद साल 1970 में एक फिल्म आई दस्तक, जिसमें संजीव कुमार और रेहाना सुल्तान लीड रोल में थे। इसमें अंजू संजीव कुमार के साथ दफ्तर में काम करने वाली एक सहकर्मी की भूमिका में थीं, लेकिन किरदार बेहद फीका रहा।
मारिया, ये
ये तो मैंने उधार दिए थे।
ये मैं न लूंगा, तुमसे न लूंगा।
हमीद प्लीज।
इस बीच इनकी पर्सनल लाइफ में भी काफी उतार चढ़ाव चल रहा था, जिस वजह से इनका करियर भी बुरी तरह से प्रभावित हो रहा था, जिसकी चर्चा हम आगे करेंगे। खैर, इसके तीन साल बाद 1973 में फिल्म हंसते जख्म में इनका छोटा सा रोल रहा। तो साल 1974 में देवानंद जीनत अमान अभिनीत फिल्म प्रेम शास्त्र में इनका गेस्ट अपीयरेंस रहा। उमर कैदी नाम की एक फिल्म आई साल 1975 में, जिसमें Anju Mahendru ने छोटा सा किरदार निभाया। तो साल 1977 में शशि कपूर विद्या सिन्हा अभिनीत फिल्म मुक्ति में एक अहम रोल इन्होंने अदा किया।
ये मेरी इज्जत लूटना चाहते थे।
जज साहब, ये लड़की झूठ बोल रही है।
अपनी पहली फिल्म को छोड़ अंजू को अभी तक किसी और फिल्म में लीड रोल नसीब नहीं हुआ था। इस पर इन्होंने फिल्मों के सिलेक्शन में एक और गलती कर दी और रामसे ब्रदर्स की बी ग्रेड फिल्म दरवाजा साइन कर लिया।
तेरी माँ मर गई है शाकाल, दुनिया उसे भूल चुकी है। तेरा भाई पागल था, कभी कभी ऐसा सोचती कहीं तू तो पागल ही हो गया है। तू उस आदमी से बदला लेना चाहता है जिसे तूने देखा तक नहीं।
इसी साल इनकी एक और फिल्म रिलीज हुई गंगा की सौगंध, जिसमें अमिताभ बच्चन और रेखा मुख्य भूमिका में थे और Anju Mahendru ने एक तवायफ का किरदार निभाया।
तूने हर रात मोहब्बत की कसम खाई है।
इस फिल्म में Anju Mahendru पर फिल्माया गया मुजरा काफी पसंद किया गया और इस गाने में अंजू बेहद खूबसूरत नजर आईं।
बात कहने की नहीं, तू भी तो हर जाई।
इस गाने को देखकर पहली बार ऐसा लगा कि इनमें काफी संभावनाएं थीं और ये बेहद आकर्षक भी नजर आती थीं।
कदरदान नहीं, दिल की पहचान नहीं।
खैर, इसके बाद तो निराशाजनक रूप से अगले तीन साल तक ये किसी भी फिल्म में नहीं दिखीं और सीधे साल 1982 में इनकी एक फिल्म आई प्यास। इसी साल एक और फिल्म में अंजू नजर आई, ये थी वकील बाबू।
हर एक मौज गीत गा रही है, पहली सुबह
इस फिल्म में अंजू पर फिल्माए गए इस गाने में ये बिल्कुल अपने असली अंदाज में दिखीं, जो वास्तव में इनकी जिंदगी जीने का तरीका हुआ करता था।
नए सफर की तैयारी करो।
इसके बाद ये सीधे चार साल के गैप के बाद साल 1986 में टीवी पर नजर आईं। हालांकि इसके बाद भी इनकी कई फिल्में आईं जिनमें अब धीरे-धीरे ये कैरेक्टर आर्टिस्ट के तौर पर दिखने लगी थीं। ये फिल्में रहीं 1987 में खतरनाक इरादे, 1988 में विजय, हम तो चले परदेस और खून बहा गंगा में, 1992 में मुस्कुराहट, जान तेरे नाम और इंसाफ की देवी, 1993 में बम ब्लास्ट और दिल की बाजी। लेकिन कभी भी Anju Mahendru को फिल्मों में वो किरदार निभाने का मौका नहीं मिला जिसकी चाहत हर एक्ट्रेस को होती है और इनका करियर डावाडोल ही रहा। लेकिन फिर 1995 में एक ऐसा टीवी सीरियल आया जिसमें रंजना देवी का किरदार निभाकर Anju Mahendru घर-घर में छा गईं। ये था Mahesh Bhatt directed soap opera Swabhiman.
तुम बिल्कुल अपनी बाप की तरह नजर आ रहे हो, खुदगर्ज और संदिल। तुम्हारे दिल में थोड़ी सी भी हमदर्दी नहीं अपनी माँ के लिए।
ये बड़े बैनर का टीवी सीरियल था जो दूरदर्शन पर प्रसारित हुआ था और इसके ज्यादातर कलाकार फिल्मों से ही थे, जिन्होंने इस सीरीज से खूब लोकप्रियता भी हासिल की। शोभा डे जैसी चर्चित राइटर की कहानी थी तो कुछ और बड़े नाम भी इससे जुड़े हुए थे।
ऋषभ को तेरे अंदर एक जवान औरत देखनी चाहिए जिसे पाने के लिए उसका मन छटपटाए। खूबसूरत और जवान औरतें तो हर मर्द की कमजोरी होती हैं।
इसके बाद आरोहण, इंग्लिश बाबू देसी मेम, सुकन्या, कहीं तो होगा जैसे दर्जनों टीवी सीरियल में Anju Mahendru ने काम किया और टीवी के जरिए अपनी उस पहचान और गरिमा को हासिल किया जो फिल्मों से नहीं कर पाई थी।
अगर मुझे पता चला कि किसी ने भी शैतानी की तो
इसके साथ ही अंजू कुछ फिल्में भी साथ में कर रही थीं, जैसे वाह तेरा क्या कहना, साथिया और पेज थ्री आदि।
सो मिडिल क्लास, पैसा आ गया लेकिन स्टाइल नहीं आया। Karva Chauth party, can you believe that? अरे यार, मैं जिस पार्टी पे जाती हूँ।
साल 2006 में हमको दीवाना कर गए और साल 2010 की film I hate love story में भी इनका अच्छा रोल रहा।
जय, जस्ट बिकॉज तुम्हारे डैड और मैं एक साथ नहीं रह पाए, इसका ये मतलब तो नहीं है कि हर लव स्टोरी का एंड यही होगा। प्रॉब्लम क्या है बेटा?
तो वहीं साल 2011 में एक सुपरहिट फिल्म आई द डर्टी पिक्चर, जो आप में से ज्यादातर लोगों ने जरूर देखी होगी। इसमें इन्होंने एक एलीट क्लास जर्नलिस्ट का किरदार निभाया जो कि 1970 के दशक की फायर ब्रांड जर्नलिस्ट देवयानी चौबल से इंस्पायर्ड था।
तो वो तुम ही हो जो मेरे बारे में बुरा बुरा लिखती हो।
<laughs> बुरा तो तब होगा जब मैं तुम्हारे बारे में लिखना बंद कर दूंगी। मतलब यह है कि आज जो तुम कर रही हो ना, वो बगावत है।
बता दें कि ये वही देवयानी चौबल थीं जिन्होंने राजेश खन्ना को सुपरस्टार के खिताब से नवाजा था और कहती थीं कि राजेश तो मेरा बच्चा है। तो कभी राजेश खन्ना के बेडरूम तक अपनी पहुंच की डींगे हाँकती थीं और राजेश खन्ना की गर्लफ्रेंड Anju Mahendru को इन दोनों का रिश्ता बिल्कुल भी पसंद नहीं था। खैर, इस फिल्म के बाद भी दर्जनों फिल्मों, टीवी सीरियल्स और वेब सीरीज में अंजू ने काम करना जारी रखा।
Hi friends, this is Anju Mahendru. अब आप देख सकोगे मुझे मजानी लाइफ पे। ये प्रोग्राम बहुत ही इंटरेस्टिंग प्रोग्राम है और ये प्रोग्राम जो है वो सीनियर सिटीजन्स के लिए है।
भले ही फिल्मों में ये अपनी पहचान बनाने में कामयाब नहीं हो सकी, लेकिन टीवी पर जरूर धमाल मचाया। चलिए अब बात करते हैं इनकी पर्सनल लाइफ की, जिस वजह से ये हमेशा चर्चा में रहीं और फिल्में मिले या ना मिले ये अखबारों की सुर्खियां बनी रहीं। Anju Mahendru और राजेश खन्ना की पहली मुलाकात साल 1966 में हुई थी। इसी साल इन दोनों की ही पहली फिल्में रिलीज हुई थीं। अंजू की पहली फिल्म थी उसकी कहानी और राजेश खन्ना की पहली फिल्म रही आखिरी खत। दोनों की ही डेब्यू फिल्में फ्लॉप रहीं और दोनों आगे बढ़े। कुछ मुलाकातों के बाद दोनों में गहरी दोस्ती और फिर प्यार हो गया। दोनों साथ ही स्ट्रगलर थे और बॉलीवुड में अपनी पहचान बनाने की जद्दोजहद में लगे हुए थे। राजेश अंजू को प्यार से निके बुलाते और उन्हें अंजू जतिन या जस्टिन कहती थीं। इसके लगभग ढाई साल बाद 1969 में राजेश खन्ना की फिल्म आई आराधना और वो स्ट्रगलर से अचानक सुपरस्टार बन गए।
मेरे सपनों की रानी कब आएगी तू, आई रुत मस्तानी कब आएगी।
राजेश के सपनों को तो उड़ान मिल गई, लेकिन इनकी सुख दुख की साथी रही अंजू का स्ट्रगल अभी जारी रहा। ये तो चलो किस्मत या टैलेंट की बात थी, पर असली समस्या तब खड़ी हुई जब राजेश खन्ना पर अपने स्टारडम का बुखार सवार हो गया। राजेश खन्ना और Anju Mahendru के प्यार के कई किस्से एबीपी न्यूज में एंटरटेनमेंट देखने वाले रिपोर्टर यासिर उस्मान ने सुनाए हैं और अपनी किताब कुछ तो लोग कहेंगे में विस्तार से लिखा भी है। कुछ और चर्चित फिल्मी मैगजीन्स के मुताबिक भी तब राजेश खन्ना अपना सुपरस्टार एटीट्यूड अपनी गर्लफ्रेंड Anju Mahendru को भी दिखाने लगे। वो चाहते थे कि अंजू उनके आगे पीछे घूमती रहें, उनकी केयर टेकर की तरह, उनके मूड, उनके खाने पीने, सोने जगने, घूमने फिरने सबका ख्याल रखें। वो अपना करियर बनाना तो दूर, अपनी निजी जिंदगी के फैसले भी राजेश से पूछ कर लें। और राजेश पैसे पीट ही रहे हैं तो भला अंजू को कमाने की क्या जरूरत है, वो औरत हैं, घर संभालें।
बताते हैं कि राजेश ने अपने पैसे भी अंजू पर खूब लुटाए। उन्हें एक घर खरीद कर दे दिया और खुद भी ज्यादातर समय उनके साथ ही उसी घर पर पड़े रहते थे। शूटिंग से लौटकर वो अंजू के उसी घर पर पहुंचते थे और वहीं उस घर के बाहर लॉन में उनकी गाड़ी अक्सर देखने को मिल जाती थी, जिसे पेपराजी भी मिर्च मसाला लगाकर खूब छापते। यानी राजेश और अंजू एक लिव इन पार्टनर की तरह रहने लगे थे। इससे पहले भी ये दोनों राजेश खन्ना के बंगले आशीर्वाद में साथ में रह रहे थे। ये उस वक्त के लिहाज से काफी बोल्ड स्टेप था। तब लिव इन रिलेशनशिप इतना कॉमन नहीं था। बंगले में सभी नौकर चाकर को पता था कि बहुत जल्द ये दोनों शादी कर लेंगे। अंजू की मां को तो ये रिश्ता मंजूर था और वो राजेश खन्ना को अपना दामाद बनाना चाहती थी, पर राजेश की मां चाइजी को अंजू बिल्कुल पसंद नहीं थी। लेकिन फिर भी ये कपल लिव इन रिलेशनशिप में लगभग छह साल तक रहता रहा। मीडिया का भी राजेश के साथ साथ अंजू पर भी भरपूर फोकस रहता। अंजू ने क्या पहना, कहाँ गईं, किससे बातें की, किससे नहीं की, इस तरह अंजू भी अखबारों में छाई रहती। पर धीरे धीरे राजेश खन्ना की जिंदगी में दो और औरतों का आना हुआ। नहीं, अभी डिम्पल की एंट्री नहीं हुई थी। इनमें पहली महिला थी जानी मानी पत्रकार दिव्यानी चौबल, जिनकी चर्चा हमने ऊपर की थी, और दूसरी महिला थी एक्ट्रेस मुमताज, जो तब ढेर सारी फिल्मों में राजेश खन्ना के साथ काम कर रही थीं। राजेश खन्ना घर आते तो उन्हें हर पल अपने आगे पीछे अंजू चाहिए थी, लेकिन जब शूट पर रहते तो इन दो महिलाओं का इन पर भारी प्रभाव रहता। हालांकि मुमताज का तो ऐसा कोई नेगेटिव पार्ट इन दोनों के रिश्ते में डायरेक्ट नहीं मिलता, लेकिन देवयानी चौबल ने अंजू और राजेश खन्ना के इश्क पर मिट्टी डालने में खूब मेहनत की और आखिर कामयाब भी हो गईं। देवयानी ने एक बार तो यहाँ तक कह दिया था कि मैं उसके साथ सोई हूँ। वो स्टार एंड स्टाइल मैगजीन में गॉसिप से भरा कॉलम फ्रैंकली स्पीकिंग लिखा करती थी। इसके अलावा राजेश खन्ना एक टिपिकल इंडियन बॉयफ्रेंड थे। वो चाहते थे कि अंजू मॉडलिंग ना करें, उन्हें कई फिल्मों से बाहर तक करवा दिया, कई मॉडलिंग असाइनमेंट छुड़वा दिया। जिस साथी से ये उम्मीद की जाती थी कि वो अंजू के करियर को आगे बढ़ाने में उनकी हेल्प करेंगे, उसी साथी ने अंजू के करियर को सबसे ज्यादा नुकसान पहुंचाया। वो चाहते तो उनके एक फोन से अंजू को फिल्मों में बेहतर रोल मिल सकते थे, लेकिन उन्होंने वही फोन अंजू को फिल्मों से निकलवाने के लिए इस्तेमाल किया। Anju Mahendru ने अपने एक इंटरव्यू में कहा था, वो मुझ पर फिल्में छोड़ने का दबाव डाल रहा था, यहाँ तक कि संजीव कुमार की एक फिल्म से भी मुझे निकलवा दिया था। वो चाहता था कि मैं हर वक्त उसके पैरों पर गिरी रहूं।
जैसे उसके चमचे गिरे रहते थे। मैं उससे प्यार करती थी मगर चापलूसी नहीं कर सकती थी। वहीं राजेश का भी पक्ष जानते चलें तो उन्होंने एक इंटरव्यू में कहा था, उसके पास मेरे लिए वक्त ही नहीं था। जब मैं शूटिंग से थका हारा घर लौटता था तब पता चलता मेम साहब किसी पार्टी में या किसी से मिलने गई हैं। वो अपने दोस्तों में व्यस्त रहती और मैं उनका इंतजार करता रहता। इस बीच जब राजेश की कुछ फिल्में फ्लॉप हुईं तब वो और ज्यादा मूडी, गुस्सैल, चिड़चिड़े और बदतमीज हो गए और घर आकर सारा गुस्सा अंजू पर निकालने लगे। बताते हैं कि इसी बीच राजेश खन्ना ने अंजू को शादी के लिए प्रपोज किया, लेकिन अंजू ने ये कहते हुए पोस्टपोन करने को कहा कि पहले वो एक एक्ट्रेस के तौर पर अपनी जगह बना लें, फिर शादी करेंगी। राजेश को ये बात पसंद नहीं आई। बताते हैं कि तब तक अंजू अपने रिलेशनशिप के दौरान राजेश खन्ना की सोच से इतना चिढ़ गई थीं कि उन्होंने इतने बड़े सुपरस्टार का शादी का प्रपोजल ठुकरा दिया, जिसके पीछे करोड़ों लड़कियां मरा करती थीं। अंजू एक सेल्फ इंडिपेंडेंट लड़की थी और काफी खुले विचारों की भी थी, पर राजेश खन्ना रूढ़िवादी टिपिकल इंडियन मैन। वो मॉडर्न लड़कियों की तरफ आकर्षित तो होते थे, लेकिन घर में उन्हें बस एक हाउस वाइफ ही चाहिए थी। अंजू राजेश की रोज की टोका टोकी से तंग आ चुकी थी, साथ ही वो ओवर पॉजेसिव भी थे। Anju Mahendru ने स्टार डस्ट को दिए एक इंटरव्यू में कहा था, राजेश खन्ना हमेशा ही मॉडर्न लड़कियों की तरफ आकर्षित हो जाते हैं। कंफ्यूजन हमेशा ही हमारे रिलेशनशिप का हिस्सा रहा। अगर मैं स्कर्ट पहन लेती थी तो वो मुझे डांट देते और कहते कि तुम साड़ी क्यों नहीं पहनती। अगर मैं साड़ी पहनती थी तो वो कहते थे तुम भारतीय नारी का लुक दिखाने की कोशिश क्यों कर रही हो। राजेश के साथ डील कर पाना, एडजस्ट करना मुश्किल हो रहा था। इन्हीं सब मुद्दों को लेकर एक बार फिर राजेश और अंजू का झगड़ा हुआ। इसी दौरान अंजू वेस्टइंडीज के क्रिकेटर गैरी सोबर्स से किसी पार्टी में टकराई और टूटा हुआ महसूस कर रही अंजू को जैसे एक कंधा मिल गया। तब वेस्टइंडीज की टीम इंडिया दौरे पर थी। अंजू और गैरी सोबर्स कभी-कभार मिलने लगे। तभी एक दिन गैरी सोबर्स ने अंजू को कोलकाता एक मैच देखने के लिए बुलाया और एक पार्टी में डांस के दौरान प्रपोज कर अंगूठी पहना दी। ये अचानक हुआ था। अंजू कुछ समझ पाती या समझा पाती उससे पहले ही गैरी वहां से चले गए थे। पर अंजू फिर वापस जब मुंबई लौटी और राजेश को इसके बारे में पता चला तो उनका गुस्सा छप्पड़ फाड़ गया। वो रोए, चिल्लाए, एहसान गिनवाए, खूब तमाशा हुआ। बकौल अंजू, मैंने तो जतिन को चिढ़ाने के लिए गैरी से अफेयर कर लिया था। ऐसा नहीं था कि मैं जतिन को पसंद नहीं करती थी। खैर, मैंने गैरी को फोन किया और सगाई तोड़ दी। पर इस गैरी कांड के बाद राजेश खन्ना अंजू पर शक और पहरेदारी करने लगे। नतीजतन इश्क का धुआं उठा जिसमें दोनों घुटने लगे और तब राजेश ने चिढ़ में आकर उल्टे सीधे कदम उठाने शुरू कर दिए। अब इस कहानी में एंट्री होती है डिम्पल कपाड़िया की।
एक पंद्रह साल की लड़की जो अभी कायदे से किसी फिल्म में लॉन्च भी नहीं हुई थी और राज कपूर की फिल्म बॉबी में काम कर रही थी। लेकिन तभी इनकी खूबसूरती की चर्चा कुछ न्यूज़पेपर्स में छपने लगी और वो एक रोज राजेश खन्ना को एक पार्टी में मिल गईं। जाहिर है वो भी राजेश की फैन थी, तो हाय हेलो हुआ और फिर चिढ़े हुए आशिक ने नई लड़की से टेलीफोन नंबर एक्सचेंज कर बातें और मुलाकातें शुरू कर दी। उस समय तक राजेश और अंजू को एहसास तो हो गया था कि अब उनके रिश्ते को खत्म करने का समय आ गया है। राजेश फिर डिम्पल के साथ ज्यादा वक्त बिताने लगे। वो एक बार डिम्पल के घर गए और उन्हें अंगूठी देकर प्रपोज कर डाला। डिम्पल ने प्रस्ताव स्वीकार कर लिया और फिर वो एक फिल्म की शूटिंग के लिए साथ में खंडाला चले गए। जब अंजू को इस बारे में पता चला तो उसने राजेश खन्ना से मिलने का फैसला किया। जब वो खंडाला के लिए अपनी कार से जा रही थीं, तो उनकी मुलाकात रास्ते में राजेश खन्ना के ड्राइवर से हुई, जिन्होंने इन्हें सच बता दिया और वहां न जाने की सलाह दी। अंजू को तब एहसास हुआ कि डिम्पल और राजेश की अफवाहें सच थीं। अंजू अपने घर वापस लौट आईं। एक इंटरव्यू में इस घटना के बारे में बात करते हुए राजेश खन्ना ने कहा था, जब मैं खंडाला से लौटा तो मेरे ड्राइवर ने मुझे बताया कि अंजू मैडम ने कहा कि वो मुझसे कभी नहीं मिलना चाहती और ना ही वो चाहती हैं कि मैं उसे बुलाऊं। उसने ड्राइवर के साथ मेरे गिफ्ट भी लौटाए। मैं भी रिश्ता खत्म करना चाहता था, लेकिन मुझे इस बात का दुख था कि उसने एक ड्राइवर को सब कुछ बताकर इस तरह रिश्ता खत्म कर दिया था। राजेश खन्ना ने तब डिम्पल कपाड़िया से 27 मार्च 1973 को शादी कर ली। लेकिन राजेश ने डिम्पल से ये शादी अंजू से बदला लेने के लिए जल्दबाजी में की थी और अंजू को जलाने के लिए अपनी बारात जानबूझकर अंजू के बंगले के नीचे से निकालकर ले गए थे। कहते हैं कि राजेश खन्ना और Anju Mahendru 1966 से लेकर 1972 तक रिलेशनशिप में रहे और जब इनका ये लिव इन रिलेशनशिप टूटा तो किसी को भी यकीन नहीं हो रहा था। राजेश खन्ना तो घर बसाकर जिंदगी में आगे बढ़ गए, पर Anju Mahendru हमेशा कुंवारी ही रहीं। बाद के सालों में अमजद खान के भाई इम्तियाज खान के साथ इनके रिश्ते की चर्चा जरूर हुई, लेकिन अंजू ने कभी किसी से शादी नहीं की। खैर, राजेश और डिम्पल का रिश्ता भी ज्यादा लंबा नहीं चल सका और दो बेटियों के जन्म के बाद दोनों अलग हो गए। कहते हैं कि तब राजेश की जिंदगी में टीना मुनीम आ गई थीं और वो उनकी वजह से अपनी पत्नी से बदसलूकियां करने लगे थे। खैर, वो वक्त भी गुजरा और राजेश की एक के बाद एक कई फिल्में फ्लॉप होती गईं। उम्र ढलने लगी थी और दर्शकों पर राजेश खन्ना का जादू खत्म हो गया था। स्टारडम जा चुका था और अब पत्नी, प्रेमिका सब छोड़कर जा चुकी थीं। तब लगभग 16-17 साल बाद एक बार फिर राजेश खन्ना को अपनी पुरानी साथी अंजू की याद आई और साल 1988 में उन्हें फोन किया। अंजू को तो पहले भरोसा ही नहीं हुआ, फिर बोली घर आ जाओ। दोनों मिले और जाम के साथ कई गिले शिकवे चलते रहे।
घंटों बातें होती रहीं और शायद राजेश को जहां अपनी गलती का मलाल था तो अंजू ने भी उन्हें माफ कर दिया था। फिर एक दोस्त की तरह कभी-कभार दोनों की मुलाकातें बातें होने लगीं और जब राजेश खन्ना बीमार हुए तो हॉस्पिटल में पूर्व पत्नी डिम्पल कपाड़िया के साथ Anju Mahendru भी नजर आईं, पुराने साथी को सहारा देती हुई। तब सबने अंजू को बड़े दिल वाली महिला कहा और सहानुभूति भी दी। Anju Mahendru राजेश खन्ना की सारी दवाइयों और इलाज का ध्यान रखती थीं और उनके साथ हॉस्पिटल भी चली जाती थीं। साल 2012 में जब राजेश खन्ना का निधन हुआ तब राजेश के परिवार के साथ ही Anju Mahendru भी उनके पार्थिव शरीर के पास ही खड़ी थी, उदास, अकेली, गमगीन। फिलहाल की बात करें तो साल 2023 में अब अंजू 77 साल की हो चुकी हैं। कुछ टीवी सीरियल्स और वेब सीरीज में काम कर रही हैं और मुंबई में ही रहती हैं। तो दोस्तों, आपको आज की हमारी ये कहानी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। साथ ही Anju Mahendru का कौन सा रोल अदा किया हुआ आपको सबसे ज़्यादा पसंद है वो भी लिख डालिएगा। आपको इस प्रेम कहानी के बारे में अगर कुछ कहना हो तो लिखकर अपनी राय ज़रूर दीजिएगा। तो चलिए एक और नई कहानी के साथ मिलते हैं अगले एपिसोड में। फिलहाल Shweta Jaya को दीजिए इजाजत। नमस्कार।